आइए अब डिस्कस करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ food chain और types of food chain, या food chain के कितने प्रकार होते हैं। तो food chain बेसिकली दो प्रकार का होता है, एक है Grazing Food Chain और दूसरा कहलाता है detritus food chain. Grazing food chain अगर बोला जाए तो ऐसे food chain जिनकी शुरुआत हमेशा प्लांट से होती है, ऐसे food chain जिनमें प्लांट्स हमेशा लोएस्ट trophic level पे रहता है और प्लांट हमेशा photosynthesis रिएक्शन के थ्रू एनर्जी प्रोड्यूस करता है। अगर शुरुआत किसी food chain की प्लांट से हो रही है तो डेफिनेटली वो food chain जो है वो Grazing Food Chain कहलाएगा। Grazing Food Chain में हमेशा solar energy को मेन मान करके solar energy की ही एनर्जी आगे chemical energy की फॉर्म में बाकी trophic level पे जाएगी। दूसरी टाइप की food chain कहलाती है detritus food chain. Detritus food chain की शुरुआत हमेशा सैप्रोफाइट से होगी। सैप्रोफाइट मतलब dead organic material, सड़े गले चीजें, सड़े गली पत्तियां, सड़े गले पौधे, सड़े गले लॉग्स, कुछ भी सड़े गले जीव जंतु, इनसे अगर कुछ शुरुआत हो रही है तो वो food chain डेट्रीटस या सैप्रोफाइट food chain कहलाए। तो आइए पहले Grazing Food Chain को एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। जैसे इस एग्जाम्पल में देखिए फर्स्ट वाला जिसमें ट्री दिख रहा है, मतलब जो trophic level वन है उसकी शुरुआत किससे हो रही है? ग्रीन प्लांट से। और ग्रीन प्लांट को एनर्जी कहाँ से आई है? सन से। और ग्रीन प्लांट में solar energy chemical energy के फॉर्म पे बाउंडेड है। अब इसकी एनर्जी पूरा प्रोसेस होने के बाद में जो ग्रीन प्लांट में स्टोर्ड एनर्जी है वो जाएगी फर्स्ट हर्बीवोरस पे, हम बोल सकते हैं। डियर जो है वो हर्बीवोरस है, वेजिटेरियन है, तो ये ट्री की स्टोर्ड एनर्जी जाएगी फर्स्ट कंज्यूमर लेवल पे डियर, और इसकी एनर्जी जाएगी आगे चल करके कार्निवोरस पे जो लॉयन है। ये बहुत ही सिंपल टाइप का food chain है, एक ट्री का food chain. अब आगे देखते हैं दूसरा food chain जिसको कि हम फ्लावर से स्टार्ट कर रहे हैं। भाई हर एक छोटी सी चीज भी अपने आप में पूरा एक फूड का चेन बनाता है, पूरा सिस्टम बनाता है, क्योंकि उसके अंदर एनर्जी स्टोर है, उस एनर्जी को दूसरे फॉर्म तक पहुंचाना है। तो अब हम देखते हैं सेकंड फ्लावर से स्टार्ट करते हैं। तो फ्लावर यहाँ का बेस trophic level है, ग्रीन प्लांट से ही स्टार्ट हो रहा है, ग्रीन प्लांट के पार्ट से ही स्टार्ट हो रहा है, तो ये भी जो है वो Grazing Food Chain का एग्जाम्पल होगा। फ्लावर में बैठने वाले मक्खियां, फ्लाइज, तितलियां, ये आ जाएंगी इसमें सेकेंड trophic level या जिसको हम बोलेंगे कंज्यूमर लेवल वन। तितलियों को खाने वाले मेढक, ये आ जाएंगे सेकेंड कंज्यूमर लेवल में। मेढक को खाने वाले स्नेक और स्नेक को खाने वाले ईगल्स। तो इस तरह से यहाँ भी food chain पूरी तरह से एक पहला वाला हमेशा अपने पीछे वालों को खाते जा रहा है। और भी देख सकते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, आइए, जैसे फ्लावर। फ्लावर में ये जो फ्लावर दिख रहा है ना, ये एग्जैक्टली फ्लावर नहीं है, ये जो है वो एक्वेटिक फाइटोप्लैंक्टन है। फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन को खाते हैं छोटी छोटी फिशेस, ये वाटर सिस्टम का है। छोटी छोटी फिशेस खाएंगी, छोटी छोटी फिशेस को बड़ी मछलियां खाएंगी और बड़ी मछलियों को यहाँ सारस बर्ड्स, बड़े वाले बर्ड्स हैं वो खाएंगे। तो ये भी नीचे वाला जो है वो एक्वेटिक सिस्टम का food chain हुआ, ऊपर वाला फॉरेस्ट सिस्टम का food chain हुआ और जो बीच वाला है वो मैदान का ecosystem food chain हुआ। तो ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? Grazing Food Chain के। Grazing Food Chain के बाद अब आते हैं detritus food chain. Detritus food chain में हमने क्या बोला था कि इसकी शुरुआत हमेशा सड़े गले ऑर्गेनिक चीजों से होगी। भाई ये डेट्रीटस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। डेट्रीटस को नेचुरल स्कैवेंजर्स कहा जाता है, मतलब ये पर्यावरण को साफ करते हैं बिना कुछ पैसे लिए हुए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं detritus food chain. Detritus food chain की शुरुआत हमेशा dead organic matter से होगी। तो dead organic matter, इस dead organic matter को खाने वाले, चाहे वो bacteria हो या डेट्रीवोरस हो या एरोबिक रेस्पिरेशन हो, ये तीनों आ जाएंगे डेट्रीवोरस Food Chain के फर्स्ट कंज्यूमर में। और उनको खाने वाले बाद में ये जो कंज्यूमर हैं, ये उनके अंदर की जो भी energy है, bacteria हो चाहे वो मिलीपीड हो या एरोबिक रेस्पिरेशन हो, इससे dead organic matter में स्टोर्ड जो energy है वो environment में रिलीज हो जाएगी in the form of inorganic nutrients. ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, क्योंकि हमने Grazing Food Chain में जिसको स्टोर किया था डेट्रीटस में, उसी को environment में वापस कर रहे हैं। तो detritus food chain बहुत ही इंपॉर्टेंट food chain है। Detritus food chain के बिना ये फूड साइकिल कंप्लीट नहीं हो सकता। तो अब देखते हैं दोनों का कंपैरिजन, Grazing Food Chain और detritus food chain. Grazing food chain जो है, जैसा हमने बताया कि हमेशा ये लिविंग या ग्रीन प्लांट से स्टार्ट हो, फर्स्ट trophic level से। और detritus food chain किससे स्टार्ट हो रहा था? सैप्रोफाइट से, डेट्रीवोरस से, सड़े गले चीजों से, dead organic material से। तो ये इसका फर्स्ट trophic level होगा।
Grazing food chain में हमने ये देखा था कि इसमें एनर्जी बहुत ज्यादा फ्लो नहीं होती है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म पे फ्लो होती है ग्रेजिंग में। लेकिन हम डेट्रीटस की बात करें तो डेट्रीटस में बहुत ज्यादा फ्रैक्शन ऑफ energy flow होती है Food Chain में। ऐसे लग रहा है ना सोचने से कि भाई सड़े गले चीजों में कितनी एनर्जी जाएगी, लेकिन उसमें ज्यादा एनर्जी रहती है। नेक्स्ट अगर देखिए इनऑर्गेनिक nutrients की बात करें तो Grazing Food Chain में इनऑर्गेनिक nutrients बाइंड होता है। जो इनऑर्गेनिक nutrients वो खुल नहीं रहा है, वो एक से दूसरे में जाते जा रहा है, इस तरह से बाइंड होते जा रहा है। लेकिन अगर डेट्रीटस की बात करें तो डेट्रीटस जो है वो सड़े गले ऑर्गेनिक मटेरियल में जो बंधी, बंधी हुई नाइट्रोजन या इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट है, इसको खोल करके environment में डाल रहे हैं। तो यहाँ पर इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट रिलीज हो रहा है जो कि ऑर्गेनिक मैटर पे बाउंडेड था, मतलब फिर से प्रकृति बनने की शुरुआत हो रही है। ये कीड़े मकोड़े जो detritus food chain है, इसी के कारण ही पूरा बैलेंस चल रहा है अभी तक। और अब आगे देखें तो Grazing Food Chain में जो solar radiation है उसको हम पूरी तरह से मेन सोर्स ऑफ एनर्जी है और पूरा का पूरा Grazing Food Chain डिपेंड करता है solar radiation पे। और यहाँ पर अगर हम देखें डेट्रीटस पे तो Detritus Food Chain में जो एनर्जी है वो सड़े गले वेस्ट डिस्कार्डेड ऑर्गेनिक मटेरियल से आती है, जिसको हम डेट्रीटस कहते हैं। तो ये दोनों का के कोऑर्डिनेशन से ही नए चीज बनते हैं और पुराने चीज खत्म होकर के फिर से environment में आते हैं, और अगेन फिर नए लोग environment से एनर्जी लेते हैं, बनाते हैं, और जब सड़ते गलते हैं तो डेट्रीटस उनकी एनर्जी को वापस environment में भेज देता है। देखिए कितना अच्छा सीक्वेंस है एनर्जी के ट्रांसफर का थ्रू Food Chain.